नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है और आप सभी देख रहे हैं jobalertguru. मुख्यमंत्री डिजिटल सेवा योजना के अंतर्गत राजस्थान में एक करोड़ तैंतीस लाख महिलाओं को फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा और ये फ्री में स्मार्टफोन जन आधार कार्ड महिला मुखिया को दिया जाएगा। राजस्थान में बजट 2022-23 में यह घोषणा की गई थी कि मुख्यमंत्री डिजिटल सेवा योजना के अंतर्गत एक करोड़ तैंतीस लाख महिलाओं को ये फ्री में स्मार्टफोन दिए जाएंगे और ये फ्री में स्मार्टफोन उन्हीं जन आधार कार्ड महिला मुखिया को दिया जाएगा जिनका जन आधार कार्ड चिरंजीवी योजना में जुड़ा हुआ है। लेकिन आप सभी की जानकारी के लिए बता दें कि मुख्यमंत्री डिजिटल सेवा योजना में अब एक करोड़ पैंतीस लाख महिलाओं को ये फ्री में स्मार्टफोन मिलेगा, क्योंकि चिरंजीवी योजना में इसकी संख्या बढ़ चुकी है। जिस टाइम ये घोषणा की गई थी उस टाइम चिरंजीवी योजना में जन आधार कार्ड एक करोड़ तैंतीस लाख थे, लेकिन अभी हम बात करें तो हाल ही में एक करोड़ पैंतीस लाख से ज्यादा जन आधार कार्ड चिरंजीवी योजना में जुड़ चुके हैं। तो अब मुख्यमंत्री डिजिटल सेवा योजना के अंतर्गत फ्री में जो स्मार्टफोन मिलेंगे वो एक करोड़ पैंतीस लाख जन आधार कार्ड महिला मुखिया को ये फ्री में स्मार्टफोन मिलेंगे। अगर आप भी इस फ्री स्मार्टफोन का इंतजार कर रहे हैं तो फ्री स्मार्टफोन लेने से पहले आप ये जान लें कि ये जो फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा ये कैसे मिलेगा, इस स्मार्टफोन की क्या फीचर होंगे, इसमें कितने सिम डाले जाएंगे, मेमोरी कार्ड डाल सकेंगे या फिर नहीं डाल सकेंगे, स्मार्टफोन के लिए हम सिम अलग से खरीदेंगे या फिर इस स्मार्टफोन के साथ में हमें सिम भी फ्री दी जाएगी या फिर पैसे लिए जाएंगे, इस स्मार्टफोन को लेने के लिए हमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे, फ्री में स्मार्टफोन लेने के लिए हमें कहां पर जाना होगा, कहां से हमें फ्री स्मार्टफोन मिलेगा और फ्री में स्मार्टफोन लेते समय हमसे क्या-क्या डॉक्यूमेंट लिए जाएंगे। तो फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा, इसका फ्रंट और बैक साइड का कैमरा कितने मेगापिक्सल का होगा, कितने एमएच की बैटरी होगी। तो फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा, इसमें हम कौन-कौन से एप्लीकेशन यूज कर सकते हैं, यानी कि सोशल मीडिया से संबंधित एप्लीकेशन चला सकेंगे या फिर नहीं चला सकेंगे। सरकार ये फ्री में स्मार्टफोन महिलाओं को क्यों देना चाहती है, इसके पीछे क्या कारण है, ये जानने के लिए आप हमारे साथ शुरू से अंत तक बने रहिए। साथियों, अगर आपका जन आधार कार्ड चिरंजीवी योजना में जुड़ा हुआ है तो आप हमारे साथ शुरू से अंत तक बने रहिए, क्योंकि आज हम आपको बताने वाले हैं कि मुख्यमंत्री डिजिटल सेवा योजना के अंतर्गत किस तरह का मोबाइल एक करोड़ तैंतीस लाख जन आधार कार्ड महिला मुखियाओं को दिया जाएगा। तो आइए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री डिजिटल सेवा योजना के अंतर्गत जो फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा उसके क्या फीचर होंगे और ये कैसे मोबाइल हमें दिया जाएगा।
राज्य में जन आधार कार्ड महिला मुखिया को ही ये फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा और फ्री में स्मार्टफोन लगभग एक करोड़ पैंतीस लाख जन आधार कार्ड महिला मुखियाओं को ये फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा और केवल राजस्थान की स्थायी मूल निवासी महिलाओं को ही ये फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा। और ये फ्री में स्मार्टफोन जिन परिवारों का नाम चिरंजीवी योजना में जुड़ा हुआ है उन्हीं जन आधार कार्ड महिला मुखिया को ये स्मार्टफोन दिया जाएगा। फ्री स्मार्टफोन लेने के लिए महिला का आधार कार्ड में मोबाइल नंबर भी जुड़ा हुआ होना चाहिए।
तो साथियों, अगर आपको ये नहीं पता है कि आपका जन आधार कार्ड चिरंजीवी योजना में जुड़ा हुआ है या फिर नहीं है, तो ये जानना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी और वहां से जाकर चेक कर सकते हैं कि आपका जन आधार कार्ड चिरंजीवी योजना में जुड़ा हुआ है या फिर नहीं है। इसी के साथ आगे हम बात करें तो राजस्थान में महिलाओं को जो फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा उसमें सिम मेमोरी कार्ड के क्या फीचर होंगे, यानी कि कितने स्लॉट होंगे सिम डालने के लिए, क्या मेमोरी कार्ड यूज कर सकेंगे या फिर नहीं कर सकेंगे। तो स्मार्टफोन में दो सिम का स्लॉट मिलेगा, दोनों में से एक स्लॉट में फोर जी सिम काम करेगा। फ्री स्मार्टफोन में दो जीबी की रैम होगी और बत्तीस जीबी की इनबिल्ट मेमोरी दी जाएगी, यानी कि दो जीबी का रैम होगा और बत्तीस जीबी की स्टोरेज मिलेगी। मोबाइल की स्टोरेज क्षमता को दो सौ छप्पन जीबी तक बढ़ाने के लिए मेमोरी कार्ड स्लॉट भी दिया जाएगा, यानी कि आप मेमोरी कार्ड से दो सौ छप्पन जीबी तक स्टोरेज बढ़ा सकते हैं। मुख्यमंत्री डिजिटल सेवा योजना के अंतर्गत जो आपको फ्री में स्मार्टफोन मिलेगा वो ओक्टा कोर प्रोसेसर मिलेगा, जिसका 1.6 गीगाहर्ट्ज का प्रोसेसर होगा। स्टोरेज क्षमता को बढ़ाने के लिए मेमोरी कार्ड आपको अलग से खरीदना होगा। इस फ्री स्मार्टफोन के साथ में आपको मेमोरी कार्ड है वो फ्री नहीं दिया जाएगा। इसी के साथ आगे हम बात करें तो महिलाओं को जो फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा उसकी बैटरी कितना एमएच की होगी, कैमरा कितना मेगापिक्सल का होगा, स्क्रीन की साइज कैसी होगी। महिलाओं को मिलने वाले स्मार्टफोन की मल्टीमीडिया और टच स्क्रीन वाला एक स्मार्टफोन होगा। फ्री स्मार्टफोन की स्क्रीन 5.8 इंच की होगी, जिसका जिसका रेजुलेशन हाई डेफिनेशन अर्थात एच डी होगा, चौदह सौ चालीस इंटू सात सौ बीस का होगा। इस स्मार्टफोन का बैक कैमरा 8 मेगापिक्सल का होगा और सामने का कैमरा 5 मेगापिक्सल का होगा। स्मार्टफोन में 4000 एम एच की पावर नॉट रिमूवेबल बैटरी होगी, जो एक बार में चार्ज करने पर लगभग 38 घंटे चलेगी। तो ये जो फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा ये टच स्क्रीन वाला फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा और इसकी स्क्रीन की साइज 5.8 इंच की होगी और बिल्कुल एचडी होगी, जिसमें कैमरे भी दिए जाएंगे फ्रंट और बैक साइड के, साथ ही 4000 एम एच की बैटरी भी दी जाएगी। इसी के साथ आगे हम बात करें तो ये फ्री में स्मार्टफोन मिलेगा, इस पर हम कौन-कौन से एप्लीकेशन चला सकेंगे, यानी कि सोशल मीडिया से संबंधित एप्लीकेशन कौन से यूज कर सकेंगे। तो स्मार्टफोन पर फेसबुक, यूट्यूब और व्हाट्सएप जैसे सभी सोशल मीडिया एप्लीकेशन का यूज कर सकेंगे। मोबाइल में राजस्थान सरकार की सभी योजनाओं के एप्लीकेशन मिलेंगे और राज्य की सभी सरकारी योजनाओं के भी फॉर्म आप इस स्मार्टफोन से भर सकेंगे। स्मार्टफोन मिलने के बाद में आपको बार-बार ई मित्र केंद्रों पर चक्कर नहीं लगाने होंगे, क्योंकि राज्य की सभी सरकारी योजनाओं की जानकारी आपको इस स्मार्टफोन से मिल जाएगी। साथ ही इस फ्री वाले स्मार्टफोन पर आपके बच्चे ऑनलाइन क्लास भी ले सकेंगे और ऑनलाइन वीडियो भी देख सकेंगे।
आगे हम बात करें तो इस मुख्यमंत्री डिजिटल सेवा योजना में जो फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा उसमें सिम कैसे मिलेगी, फ्री में मिलेगी या फिर इसके लिए पैसे देने होंगे। तो फ्री स्मार्टफोन लेते समय ही हमें ई मित्र पर तुरंत सिम कार्ड को एक्टिव कर दिया जाएगा और मोबाइल के साथ में मिलने वाली सिम कार्ड को 24 घंटे के बाद काम करना शुरू कर देगी। और इस मुख्यमंत्री डिजिटल सेवा योजना के अंतर्गत फ्री स्मार्टफोन के साथ में सिम कार्ड भी फ्री दिया जाएगा। साथ ही सिम के लिए आपको अलग से किसी प्रकार का कोई दस्तावेज नहीं देना होगा, केवल आप जन आधार कार्ड से ही सिम ले सकेंगे। फ्री मोबाइल के साथ में जो सिम दी जाएगी उसी सिम पर 4G data मिलेगा। साथ ही महिलाओं को मिलने वाली ये फ्री स्मार्टफोन में दो सिम डाल सकेंगे। अगर हम पहले से कोई सिम यूज कर रहे हैं तो दूसरे पोर्ट में ये सिम डाल सकेंगे और एक पोर्ट में ये फ्री स्मार्टफोन के साथ में जो फ्री में सिम दी जाएगी वही सिम रहेगी। अगर हम वो सिम यूज़ नहीं करेंगे तो इस स्मार्टफोन में हम फ्री डाटा यूज़ नहीं कर पाएंगे। फ्री स्मार्टफोन के साथ में हमें क्या-क्या मिलेगा? फ्री स्मार्टफोन के बॉक्स में चार्जर मिलेगा, यूएसबी डेटा ट्रांसफर केबल मिलेगा और फोन के लिए प्लास्टिक का बैक कवर भी फ्री मिलेगा। और मुख्यमंत्री डिजिटल सेवा योजना के अंतर्गत तीन साल तक फ्री में इंटरनेट कनेक्टिविटी भी दी जाएगी। फ्री स्मार्टफोन में सरकार तीन साल तक डेटा, कॉलिंग और मैसेज की सुविधा भी देगी। स्मार्टफोन के साथ एक सिम कार्ड मिलेगा जिसमें तीन साल की फ्री कॉलिंग मिलेगी और फ्री डाटा यूज मिलेगा। हर महीने दो जीबी फोर जी डाटा मिलेगा, रोज पचास संदेश की सुविधा मिलेगी। आमतौर पर इंटरनेट प्लान हर दिन के हिसाब से होते हैं, ऐसे में हो सकता है कि सरकार ये बीस जीबी पूरे महीने में कभी भी यूज करने की सुविधा मिल सकती है। तो हमें जो फ्री में स्मार्टफोन मिलेगा उसमें तीन साल तक का फ्री में इंटरनेट और कॉलिंग और एसएमएस दिया जाएगा। हर महीने बीस जीबी फोर जी डाटा दिया जाएगा, साथ ही पचास एसएमएस सुविधा भी दी जाएगी। और ये बीस जीबी इंटरनेट आप चाहे पूरे महीने में यूज करें या फिर एक दिन में यूज करें। साथ ही फ्री स्मार्टफोन के साथ में आपको मोबाइल का ग्लास भी फ्री दिया जाएगा। अब हमें ये जानना है कि ये महिलाओं को जो फ्री में स्मार्टफोन मिलेगा ये कहां पर मिलेगा। इसी माह को टेक्निकल बिड खोली जाएगी और टेक्निकल बिड के बाद आगे की प्रक्रिया की जाएगी। फ्री स्मार्टफोन लगभग नवंबर और दिसंबर या फिर हो सकता है कि अगले साल में मिलना शुरू हो जाए। साथ में ये भी माना जा रहा है कि दीपावली से पहले पहले महिलाओं को ये फ्री में स्मार्टफोन मिल जाएगा। अब सवाल है कि फ्री में स्मार्टफोन कैसे वितरण किए जाएंगे, तो फ्री मोबाइल का वितरण जिला ब्लॉक लेवल पर ई मित्र के जरिए से किया जाएगा। जिन्हें मोबाइल दिए जाएंगे उनको पहले ई के वाई सी करवाना होगा, यानी कि यानी कि जब भी ये फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा तो जन आधार कार्ड महिला मुखिया की ई के वाई सी की जाएगी, ताकि सरकार के पास ये डाटा रहे कि किन किन जन आधार कार्ड महिला मुखिया को ये फ्री में स्मार्टफोन दिया जा चुका है। साथ ही ये जो फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा इसकी एक साल तक की वारंटी भी होगी, यानी कि एक साल में अगर खराब हो जाता है तो आपको रिप्लेस करके दिया जाएगा या फिर सही करवा कर दिया जाएगा। साथ ही ये जो फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा इसके लिए हर जिले के अनुसार और तहसील के अनुसार डिस्ट्रीब्यूटर और सर्विस सेंटर भी खोले जाएंगे।
अब हम बात करने वाले हैं कि ये फ्री में स्मार्टफोन लेने के लिए हमारे पास कौन-कौन से दस्तावेज होने चाहिए, डॉक्यूमेंट होने चाहिए। तो महिला मुखिया वाला परिवार का जन आधार कार्ड होना चाहिए, साथ ही राशन कार्ड भी बना हुआ होना चाहिए, आधार कार्ड भी बना हुआ होना चाहिए और चिरंजीवी योजना का कार्ड भी बना हुआ होना चाहिए। जिस महिला को ये फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा उसकी एसएसओ आईडी बनाई जाएगी, यानी कि एसएसओ में रजिस्ट्रेशन होना भी जरूरी होगा। तो साथियों, आज हमने आपको बताया है कि राजस्थान में जन आधार कार्ड से महिलाओं को जो फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा वो कैसा होगा, उसके फीचर क्या होंगे, कैसे मिलेंगे, क्या गारंटी वारंटी होगी और ये जो फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा वो कौन-कौन से डॉक्यूमेंटों के आधार पर फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा और फ्री में स्मार्टफोन कहां पर मिलेगा। हमने आपको बताया कि मुख्यमंत्री डिजिटल सेवा योजना के अंतर्गत मिलने वाला स्मार्टफोन कहां पर मिलेगा, कैसे मिलेगा और फोन कैसा होगा। उम्मीद करते हैं आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर फिर भी आपके मन में सवाल विचार तो आप में निसंकोच कमेंट कीजिए, हमारी तरफ से आपको तुरंत रिप्लाई किया जाएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। वीडियो देखने धन्यवाद साथियों, थैंक्स फॉर वॉचिंग। आपका दिन शुभ हो, जय हिंद, वंदे मातरम।